जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एनटीए के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें इन्होंने सब्जेक्ट वाइज जो एग्जाम डेट थी वो जारी कर दी है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि अब आपका जो एग्जाम है वो किस डेट को होने वाला है। आपने अभी तक यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। 16 नवंबर 2023 का नोटिफिकेशन है ये, और इसमें लिखा हुआ है कि subject examination schedule of UGC NET December 2023। तो अब हम इसको डिटेल से देखते हैं कि कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम कब होने वाला है। देखो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं उन सब्जेक्टों के बारे में जिनका एग्जाम 6 दिसंबर को होने वाला है। तो इंग्लिश है, हिंदू स्टडीज है, डोंगरी है, स्पेनिश है, रशियन है, पेरिसन है, कंपैरेटिव स्टडी ऑफ रिलीजन है और कौन की है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 6 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है। इसके अलावा हिस्ट्री है, मणिपुरी है, जर्मन है और इसके अलावा प्रकृति है, सिद्धि है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 6 दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। उसके बाद में हम आगे डिस्कस करते हैं अगले सब्जेक्ट जो एग्जाम 7 दिसंबर को होने वाला है। 7 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में कॉमर्स सब्जेक्ट का एग्जाम होगा। वहीं म्यूजिक है, फ्रेंच है, एडल्ट एजुकेशन है, फिजिकल एजुकेशन है, इंडियन कल्चर है, इसके अलावा बुद्धिज्म है, आर्कोलॉजी है, क्रिमिनोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशन है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम सत्रह दिसंबर को, अ, सात दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। फिर हम आगे डिस्कस करते हैं उन सब्जेक्टों के बारे में जिनका एग्जाम 8 दिसंबर को होने वाला है। तो एजुकेशन, कंपैरेटिव लिटरेचर और पाली, ये तीन ऐसे सब्जेक्ट जिनका एग्जाम 8 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है। बंगाली है, जापानीज है, इंडियन नॉलेज है, फोल्क लिटरेचर है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, राजस्थानी है, गुजराती है, पंजाबी है, बोडो है, योग है, ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज है, फोरेंसिक साइंस है, तेलुगु और फिलोसफी है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 8 दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। उसके बाद में हम डिस्कस करते हैं पॉलिटिकल साइंस, चाइनीज और अरब कल्चर, इसके अलावा कश्मीरी। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 11 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है। उसके बाद हिंदी है, मलयालम है, नेपाली है, आसामीज है और संथाली है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 11 दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। फिर हम डिस्कस करें 12 दिसंबर के बारे में, तो इकोनॉमिक सब्जेक्ट और उर्दू सब्जेक्ट, ये दो ऐसे सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 12 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होगा। मैथिली है, कन्नड़ा है, ओरिया है, तमिल है, अरेबिक है, मराठी है और ज्योग्राफी है। ये वो सब्जेक्ट है जिनका एग्जाम 12 दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है।
फिर उसके बाद में हम बात करते हैं होम साइंस है, मैनेजमेंट है, लिटरेसी है, परफॉर्मिंग आर्ट्स है, इलेक्ट्रॉनिक साइंस है, ये वो सब्जेक्ट जिनका एग्जाम तेरह दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है। सोशियोलॉजी है, सोशल वर्क है, मास कम्युनिकेशन है, संस्कृत है, वुमेन स्टडीज है और इसके अलावा पॉलिटिक्स इंक्लूड इंटरनेशनल रिलेशन है, ह्यूमन राइट्स एंड ड्यूटीज है। इन सब्जेक्टों का एग्जाम तेरह दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। साइकोलॉजी है, डिफेंस एंड स्टडीज स्टडीज है, लिंग्विस्टिक है, विजुअल आर्ट्स है, इसके अलावा सोशल मेडिसिन है, इन्वायरमेंटल साइंस है और टूरिज्म एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट है। ये वो सब्जेक्ट जिनका एग्जाम चौदह दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है। इसके अलावा एंथ्रोपोलॉजी है, पॉपुलेशन स्टडीज है, संस्कृत है और लॉ है। ये वो सब्जेक्ट जिनका एग्जाम चौदह दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। तो ओवरऑल टोटली आपको पता चल चुका होगा कि कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम कब होने वाला है, ठीक है, आपका सब्जेक्ट कौन सा है और आपका सब्जेक्ट का एग्जाम कब होने वाला है, ये भी आपको पता चल चुका है, ठीक है। तो ओवरऑल ये एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया गया है। अब हमें अंतिम समय में किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, अंतिम समय की रणनीति क्या होनी चाहिए, तो इसके ऊपर मैं जल्द ही एक वीडियो लाने वाला हूं। उस वीडियो का आप जरूर देखना, आपकी बहुत अच्छे खासे तरीके से हेल्प करेगा। और उसमें मैं अपनी खुद की स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा कि जब एग्जाम बिल्कुल पास में आ जाता तो उस टाइम मैं किस तरीके से पढ़ता था और क्या पढ़ता था। फर्स्ट पेपर में आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए, ज्योग्राफी सब्जेक्ट में आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए, इनके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, आपके जितने भी दोस्त हैं सभी के साथ एक बार जरूर शेयर करो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।